नमस्कार दोस्तों, Technical jugaad Hindi चैनल की एक नई वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम है राज और मैंने अपनी पिछली वीडियो के अंदर आपको बताया था कि अगर आपकी किसी भी rice light के अंदर इस टाइप का कंट्रोलर लगा हुआ था और वो कंट्रोलर आपका ख़राब हो गया है या फिर आपको मार्केट में नया नहीं मिल रहा है तो आप किस तरीके से अपनी लाइट को बिना कंट्रोलर के यूज कर सकते हो, वो मैंने अपनी पिछली वीडियो के अंदर बताया है। तो अगर आपकी लाइट का कंट्रोलर ख़राब हो गया तो आप मेरी उस वीडियो को जाके देख सकते हो किस तरीके से आपको बिना कंट्रोलर के अपनी लाइट को यूज करना है। लेकिन आज की वीडियो के अंदर मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मान लो कि आपके पास एक कंट्रोलर पड़ा हुआ है किसी भी लाइट का और आपके पास दो अलग-अलग लाइटें हैं, जैसे कि यहाँ पे मेरे पास एक लाइट ये है और एक ये है, तो क्या हम एक ही कंट्रोलर से दोनों लाइट के connection कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? अगर कर सकते हैं तो किस तरीके से connection करने हैं, ये सारी चीजें मैं आज की वीडियो के अंदर आपको फुल डिटेल से बताऊंगा। तो वीडियो को भाई आप शुरू से एंड तक देखें और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये मेरे पास एक कंट्रोलर है, हमें इस कंट्रोलर के अंदर दोनों लाइट के connection करने हैं, तो देख लो किस तरीके से हमें connection करने हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसकी प्लेट को पूरा निकाल लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो इसके लिए मैं अपना ओपनर ले लेता हूँ। ये देखिए ये मेरे पास ओपनर है, आप इसे खोलने के लिए कोई पतला पेचकस भी ले सकते हो। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से इसको यहाँ से बोर्ड को उठा देना है, बड़े आराम से ये निकल जाएगा। ये देखिए बड़े आराम से यहाँ से ये खुल गया है और खुलने के बाद आपको देखिए ये जो इसका सर्किट है इसको ऊपर की तरफ उठा लेना है। देखिए इस तरीके से हम उठाएंगे तो यहाँ पे इसका मेन सर्किट आ गया है। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का इसका ये सर्किट है। अब इसी के अंदर हमें दोनों लाइट के connection करने हैं। तो यहाँ पे अगर हम वायर की बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे काफी सारी वायर हैं। आप वायर देख के कंफ्यूज हो जाते हो कि यार इनके connection कैसे करने हैं। तो यहाँ पे पहले इस बोर्ड के बारे में आप थोड़ा सा देख लो। ये जो हमारे पास सर्किट है इसके अंदर देख लो कि कौन सी वायर पहले कहाँ पे जुड़ेगी। तो अगर हम इस सर्किट को देखते हैं तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे एसी लिखा हुआ है। देखिए एसी आपको साफ साफ दिखाई दे रहा होगा। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले ये जो दो पॉइंट आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे हमें अपनी मेन सप्लाई वाली वायर को जोड़ना है। अब अपनी मेन सप्लाई वाली वायर कौन सी होगी इसके अंदर, ये वाली, ठीक है, जिसको हम सीधे सॉकेट में लगाते हैं दो सौ बीस सप्लाई के लिए। तो यहाँ पे हम सबसे पहले इस वायर को इन दो पॉइंट पे जोड़ेंगे, एक को यहाँ पे जोड़ना है और एक को यहाँ पे जोड़ना है। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट इसको सोल्ड कर लेता हूँ और साथ के साथ ना मैं वायर भी जोड़ता जाऊंगा ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके। तो मैं फटाफट इस काम को कर लेता हूँ। ये देखिए इस सर्किट के अंदर मैंने अपनी मेन सप्लाई वाली वायर को जोड़ दिया है। अब उसके बाद अगर आप आगे की तरफ देखोगे तो यहाँ पे आपको तीन पॉइंट दिखाई दे रहे हैं। अब इन्हीं तीन पॉइंट के अंदर हमें अपनी दोनों लाइट के connection करने हैं। तो इनमें से तीन में से देखिए दो पॉइंट के अंदर आपको ट्रांजिस्टर लगा दिखाई देगा। ये देखिए एक ट्रांजिस्टर यहाँ लगा है और एक हमारा यहाँ पे लगा है। ये जो हमारा लास्ट वाला पॉइंट है इसके अंदर कुछ भी नहीं जुड़ा हुआ, ये पीछे से ऐसे लाइन आई हुई है इस आईसी के अंदर से। तो हमें क्या करना है, जो लाइट वाले connection करने हैं, जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है उसके connection हमें इन्हीं दो पॉइंट के अंदर जोड़ने हैं। तो वो देख लो किस तरीके से हमें जोड़ने हैं। तो इसको हम एक बार नीचे रखेंगे। तो हम देखिए यहाँ पे ये वाली लाइट लेते हैं। अब इस लाइट के अंदर आपको क्या देखना है कि जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है उसे आपको अलग कर लेना है, और जिस वायर के अंदर कोई भी एलईडी नहीं लगी, शुरू से एंड तक वो खाली है, उसे आपको अलग कर लेना है। तो हम देखिए इस तरीके से देखेंगे, जो कि मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर भी बताया था। इस तरीके से आपको देख लेना है। जैसे कि एक वायर तो हमें यहाँ पे मिल गई है और इसी तरीके से हम दूसरी वायर को भी देख लेंगे। तो यहाँ पे देखिए दूसरी वायर हमें यहाँ पे मिल गई है। तो ये चीज आपको अच्छे से देख लेनी है अपनी लाइट के अंदर, और यहाँ पे आपको बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है। तो यहाँ पे देखिए दो वायर मेरे को ऐसी मिल गई जिसके अंदर हमारी एलईडी लगी है, और एक वायर ऐसी है जिसके अंदर कोई भी एलईडी नहीं लगी, शुरू से एंड तक ये खाली गई है। तो यहाँ पे इस वायर को हमें इस तरीके से अलग अलग कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे टोटल हमारी इस लाइट के अंदर तीन ही वायर है, और यहाँ पे ये वाली जो लाइट है इसके अंदर हमारी टोटल चार वायर आई हुई है, ठीक है। तो इसके अंदर भी हमें वही काम करना है, जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है उसको अलग कर लेना है। एक वायर ये होगी और एक वायर ये होगी, तो दो वायर हमारी ये होगी जिसके अंदर हमारी एलईडी लगी हुई है। आप देख सकते हो इसके अंदर एलईडी लगी है, और दो वायर इसके अंदर ऐसी बच रही है जिसके अंदर हमारी कोई भी एलईडी नहीं लगी हुई है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जिस वायर के अंदर एलईडी नहीं लगी है उसको आपस में जोड़ लेना है। हम इसको भी आपस में जोड़ेंगे, और जो ये हमारी दूसरी वाली लाइट है जिसके अंदर कोई भी एलईडी नहीं लगी हुई है इसको भी इसी के अंदर ही जोड़ना है। ये देखिए, ठीक है। यहाँ पे एक बार मैं फिर से बता रहा हूँ, दोनों लाइट के अंदर जिस भी वायर के अंदर एलईडी नहीं लगी है उन वायर को हम एक साथ जोड़ रहे हैं इस तरीके से, क्योंकि इस लाइट के अंदर एक वायर है जिसके अंदर एलईडी नहीं लगी है और इस लाइट के अंदर हमारी दो वायर है जिसके अंदर एलईडी नहीं लगी हुई है। तो इन सभी वायर को मैंने एक साथ में जोड़ लिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो हमारी लाइट है इसके अंदर देखिए दो वायर है जिसके अंदर हमारी एलईडी लगी है, तो एक वायर को इस तरीके से लेना है और यहाँ पे ये जो दूसरी वाली लाइट है इसके अंदर भी हमें एक वायर को इस तरीके से लेना है। ये देखिए इस तरीके से हम क्या करेंगे, इसको जोड़ लेंगे। ये मैं वायर को थोड़ा सा छील लूँ अच्छे से। ये देखिए यहाँ पे मैंने इस तरीके से इसको जोड़ लिया। ये चीज़ आप बिल्कुल ध्यान से देखिए, इसके अंदर कोई भी कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। ये देखिए यहाँ पे मैंने इस तरीके से वायर को जोड़ा है, ये मैंने वायर को जोड़ लिया। अब यहाँ पे हमारे पास एक वायर और बचेगी और इस लाइट के अंदर भी एक वायर और बचेगी, तो यहाँ पे मैंने इसको भी इसी तरीके से जोड़ देना है। ये देखिए ये यहाँ पे मैंने जोड़ दिया है। तो इस तरीके से अगर हम देखेंगे तो एक लाइट का connection इस लाइट वाले के साथ कर दिया और जो हमारी दूसरी वायर थी लाइट वाली इसका इसके साथ में कर दिया। तो यहाँ पे ये देखिए दो पॉइंट तो ये हो गए और तीसरा हमारा ये हो गया जिसके अंदर हमारी कोई भी एलईडी नहीं जुड़ी हुई है। और हमारे सर्किट के अंदर भी कितने पॉइंट हैं, टोटल हमारे तीन ही पॉइंट हैं। तो मैंने अभी आपको क्या बताया था कि जो हमारी एलईडी वाली वायर है वो कहाँ पे जुड़ेगी, ये जहाँ पे हमारे ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं ना, ये देखिए छोटे छोटे ट्रांजिस्टर तीन लेग के दिखाई दे रहे हैं। तो ये दो पॉइंट पे इनका connection आ रहा है। तो जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है उनको तो यहाँ पे जोड़ देना है और जिसके अंदर हमारी कोई भी एलईडी नहीं लगी है उसको हमें इस वाले पॉइंट पे जोड़ना है। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट वायर को जोड़ लेता हूँ। तो ये देखिए इस सर्किट के अंदर मैंने दोनों लाइट के connection कर दिए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी थी उसको मैंने ये देखिए दोनों ट्रांजिस्टर वाले पॉइंट पे लगाया है, और जिसके अंदर हमारी शुरू से लेके एंड तक कोई भी एलईडी नहीं लगी थी उस वायर को मैंने यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे लगाया है। तो इस तरीके से हमारे यहाँ पे connection अब कंप्लीट हो चुके हैं। अब चलिए इसको हम सप्लाई देके चेक करते हैं कि क्या हमारे एक कंट्रोलर से दोनों लाइटें काम करेंगी कि नहीं करेंगी। तो चलिए आप खुद देख लो, और मैं थोड़ा सा जूम को यहाँ पे कम कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने जूम को कम कर दिया है और यहाँ पे ये मेरा एक्सटेंशन बोर्ड है, इसके अंदर मैं वायर को जोड़ रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक ही सर्किट से हमारी दोनों की दोनों लाइटें यहाँ पे काम कर रही हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए मैं अब लाइट को बंद करता हूँ तो आप देख सकते हो कि अभी हमारी दोनों लाइट अब कंटिन्यू जल रही है। तो यहाँ पे ये जो हमारा मोड बटन है, अब मैं इस मोड बटन को प्रेस कर रहा हूँ और देखते हैं कि हमारी लाइट का इफेक्ट है वो चेंज होता है कि नहीं होता। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने जैसे बटन को प्रेस करा तो दोनों लाइटें अब हमारी अलग अलग डिजाइनिंग से काम कर रही हैं। आप खुद देख सकते हो बिल्कुल बढ़िया तरीके से यहाँ पे हमारे फंक्शन काम कर रहे हैं। अब देखिए मैं इस बटन को फिर से प्रेस करूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से अब हमारी लाइट काम कर रही है। फिर से मैं बटन को प्रेस करूंगा तो यहाँ पे देख लो कुछ इस तरीके से हमारी लाइटें काम कर रही है। दोनों की दोनों लाइटें सेम तरीके से ही जलेंगी और इनके सारे फंक्शन जो हमारे कंट्रोलर में होते हैं वो सारे के सारे यहाँ पे काम कर रहे हैं, किसी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। देखिए बिल्कुल बढ़िया तरीके से सारे के सारे हमारे फंक्शन काम कर रहे हैं। अब मैं इस बटन को दोबारा से प्रेस करता हूं तो यहाँ पे ये लाइट हमारी कंटिन्यू हो गई है। तो इस तरीके से मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास इस टाइप का कोई एक कंट्रोलर है और उस कंट्रोलर से अगर आप दो, तीन या चार लाइट को जोड़ना चाहते हो तो जोड़ के आप बड़े आराम से यूज कर सकते हो, उसके अंदर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो यही चीज मैं आज की वीडियो के अंदर आपको बताना चाहता था। और इसी तरीके से आपको connection करने चाहिए, आपके पास एक लाइट हो, दो हो, तीन हो, चार हो, इसी तरीके से आपको connection को समझ के यहाँ पे वायर को जोड़ना है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, और चैनल पर नए हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।